अब हम लोग तेरहवें श्लोक पर चलते हैं। नरं वर्षीयांसं नयनविरसं नर्मसु जडं तवापाङ्गालोके पतितम् अनुधावन्ति शतशः गलद्वेणुबन्धा कुचकलशविस्रस्तसिचया हठात् हठात् काञ्च्यः विगलितदुकूला युवतयः। बहुत सुंदर कह रहे कि हे माँ, कोई व्यक्ति हो सकता है बहुत बूढ़ा हो चुका है, इतना बूढ़ा है कि उसको कोई देखना ही नहीं चाहता, फिर भी अच्छा कोई व्यक्ति एक तो बूढ़ा और दूसरा कि कोई व्यक्ति जिसके मतलब उसका चेहरा भी इतना अच्छा नहीं है, कुरूप सा है और जड़ बुद्धि भी है, जिसको लोग देखना ना चाहे, फिर भी यदि कोई तेरा आराधना करने लगे, माँ आपकी कोई आराधना करने लगे, तो वह व्यक्ति इतना रमणीय हो जाता है, इतना आकर्षक हो जाता है, उसके अंदर आकर्षण शक्ति इतनी बढ़ जाती है कि सारी युवतियां उसके पीछे पीछे भागने लगती हैं, युवतियों के वेणियां खुल जाती हैं और युवतियों से आ, कह रहे हैं कि उनके ऊपर जो है ऐसे लगता है कि सौभाग्य की वर्षा हो रही है ऐसे मनुष्य के ऊपर जिसको अभी तक लोग देखना नहीं चाह रहे थे, अब सारी युवतियां इनके पीछे आ रही हैं। पढ़ने में तो ऐसा लग रहा है ना, क्या लिखा है, युवतियां पीछे आ रही है, शंकराचार्य ने दिया है हमको ये करवाने के लिए। शंकराचार्य तो साक्षात योगी है ना, शंकराचार्य सन्यासी, शंकराचार्य ये क्यों, क्यों या क्यों हमको बोलेंगे ऐसा कि युवतियां उसके पीछे लग रही हैं। यहाँ युवतियों से साधारण युवतियों की बात नहीं हो रही है, यहाँ युवतियों से बात हो रही है सिद्धियों की। जो माँ का ध्यान करता है, माँ के चरणों में रहता है, शक्ल उसकी कैसी भी हो, चाहे वो कितना ही बूढ़ा हो गया हो, लेकिन ऐसे व्यक्ति कौन होगा माँ का ध्यान करने वाला? पहले तो बहुत शुद्ध होगा, होगा ही होगा, संभव नहीं कि वो कामी हो, संसारी जो संसार के कामी पुरुष होते हैं ना, वैसे नहीं होते वो, शंकराचार्य जैसे होते हैं वो, रामकृष्ण परमहंस जैसे होते हैं वो, ऐसे होते हैं, इतने पवित्र होते हैं माँ की पूजा करने वाले। रामकृष्ण परमहंस को आप स्मरण करो, कितनी भी एज हो गई, कैसे भी भाव में रहते थे। रामकृष्ण परमहंस बावले होते थे, उन्हें अपने कपड़े का भी ख्याल नहीं होता था, कई बार लोग पहनाते रहते थे उनको कपड़ा, ऐसे भाव आवेश में होते थे। वामा खेपा का आप स्मरण करो, तारा माई की पूजा करते थे, भाव में आकर के जाकर के कुछ भी करते थे वहां पर। तो ऐसे जो है कि एक बार आपको लगेगा कि दूर से लगेगा कि ये कौन है, लेकिन जब आप उनके करीब जाते हैं आप उनको छोड़ ही नहीं सकते, और सारी सिद्धियां इनके पीछे पीछे, लेकिन इनको सिद्धियों में कोई ध्यान नहीं है। सिद्धियां कुछ भी करने को तैयार है। अरे माँ का भक्त है, इतना उच्च कोटि का भक्त है, ये ऐसा भक्त हमारी तरफ देख ले तो हमारा कल्याण हो जाए, ऐसा सिद्धियां सोचती हैं। लेकिन माँ का जो भक्त होता है वो इतने ऊंचा, इतने ऊंचे लेवल का होता है, उसे ना, उसे ऑर्डिनरी औरतें क्या है उस तरफ तो ध्यान ही नहीं है। खैर सिद्धियों तक का भी उसको परवाह नहीं होता, माँ में ही खोया हुआ रहता है। उसकी वाणी में आकर्षण है, उसके नेत्रों में आकर्षण है, उसकी बातों में आकर्षण है। वो कुछ बोले या नहीं बोले, वो जहां जाएगा वो उसकी आकर्षण शक्ति बढ़ जाती है। तो ये ध्यानियों की बात हो रही है, बड़े उच्च कोटि के ध्यानियों की बात हो रही है, इसको छोटी सी जगहों पे मत लेना। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें लिखा है कि माँ तव आपांगा लोके पतितम। माँ केवल आप, जब कोई आपकी पूजा करता है, केवल आप आंखों के कॉर्नर से केवल आप किसी को देख लें तो इतनी कृपा ऐसे पे हो जाती है कि वो व्यक्ति में ऐसा आकर्षण आता है कि वो जिसको भी देखे वो त्रिलोकी को वो आकर्षित कर ले, ऐसा वो व्यक्ति बन जाता है।